हेलो दोस्तों, नमस्कार। तो दोस्तों देखिए कि pre Bstc की बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है कि Bstc परीक्षा अक्टूबर में आवेदन छः लाख के पार, पिछले साल से एक लाख अधिक, यानी कि दोस्तों पिछले साल से एक लाख के फार्म ज़्यादा भरे गए हैं इस बार। तो दोस्तों इस बार क्या है कि कंपटीशन बहुत तगड़ा कंपटीशन होने वाला है। तो दोस्तों आप पढ़ाई पढ़ाई पर ध्यान दो। दोस्तों अगर Bstc को फॉर्म की बात करें तो इसकी जो लास्ट डेट है वो तीस अगस्त थी, जो बढ़ाकर सात सितंबर कर दी गई है। यानी कि दोस्तों सात दिन और बढ़ा दिया गया है। pre Bstc परीक्षा जो सितंबर में होने की संभावना थी, अब अक्टूबर के पहले सप्ताह में हो सकती है। यानी कि दोस्तों नौ अगस्त, नौ अक्टूबर तक हमारे एग्ज़ाम होने की पूरी पूरी संभावना है। तो दोस्तों इसमें आप इस डेट को फिक्स मत मानना, क्योंकि हो सकता है पच्चीस सितंबर को भी एग्ज़ाम हो सकता है, तो कुछ कह नहीं सकते। लेकिन दोस्तों अक्टूबर के पहले पहले ज़रूर हमारे एग्ज़ाम हो जाएगा। तो दोस्तों दोस्तों फीस जमा कराने की जो अंतिम तिथि है वो वो यानी कि कल की थी, लेकिन आवेदन सात सितंबर तक लिए जाएंगे। यानी कि दोस्तों फीस जमा कराने की जो अंतिम तिथि है वो तो छः तारीख दे रही, छः सितंबर दे रखी है, और आवेदन की जो लास्ट डेट है दोस्तों वो सात सितंबर तक है। यानी कि आज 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 की डेट लास्ट है दोस्तों। राज्य के Deled कॉलेजों में प्रवेश के लिए प्रस्तावित Bstc की परीक्षा अक्टूबर के प्रथम सप्ताह में करवाई जा सकती है। फिलहाल इस प्रवेश परीक्षा के ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया चल रही है। अब तक छः लाख से अधिक अभ्यर्थी Bstc की परीक्षा के लिए आवेदन कर चुके हैं। दोस्तों ऑनलाइन आवेदन की जो अंतिम तिथि वो सात सितंबर निर्धारित है, यानी कि दोस्तों आज आज की लास्ट डेट है, जबकि अभ्यर्थियों को छः सितंबर तक परीक्षा शुल्क जमा कराना होगा। वंचित अभ्यर्थियों के पास शुल्क जमा कराने के लिए अब एक दिन का समय शेष है। फॉर्म फिलिंग की प्रक्रिया पूरी होने के बाद पंजीयक शिक्षा विभाग विभागीय परीक्षा राजस्थान बीकानेर की ओर से प्रवेश परीक्षा की फाइनल डेट घोषित की जाएगी। यानी कि दोस्तों ये जो परीक्षा है Bstc की, ये दोस्तों बीकानेर की ओर से करवाई जा रही है। तो इसकी जो फाइनल डेट है वही बीकानेर की जो कॉलेज है कॉलेज है डूंगर बीकानेर की जो कॉलेज है वही घोषित करेगी फाइनल डेट। पूर्व में Bstc की परीक्षा सितंबर के अंतिम सप्ताह में प्रस्तावित थी। यानी कि दोस्तों पिछले साल जो एग्ज़ाम हुआ था pre Bstc का, वो भी सितंबर के पहले अंतिम सप्ताह में हुआ था, लेकिन वंचित अभ्यर्थियों के लिए फॉर्म भरने की अंतिम तिथि इकतीस अगस्त से बढ़ाकर सात सितंबर करने के कारण अब परीक्षा अक्टूबर के प्रथम सप्ताह में होने की संभावना जताई जा रही है। Bstc परीक्षा में पिछली बार की तुलना में इस बार कंपटीशन भी अधिक रहेगा दोस्तों। पिछले साल इस परीक्षा में राज्य के चार पॉइंट इकहत्तर लाख अभ्यर्थियों ने आवेदन किया था, लेकिन इस बार यह आंकड़ा छः लाख से पार पहुंच चुका है, जिसमें पाँच लाख पैंसठ हज़ार अभ्यर्थी परीक्षा शुल्क भी जमा करा चुके हैं। तो दोस्तों अब नहीं बढ़ेगी तारीख। वंचित अभ्यर्थियों के पास एक दिन लास्ट है आज का। प्री डी एल एड परीक्षा के ऑनलाइन आवेदन की अंतिम तिथि अंतिम तिथि में अब बढ़ोतरी नहीं होगी दोस्तों। आज का लास्ट दिन है, इसके इसके बाद में जो रह गया वो रह गया। वंचित अभ्यर्थियों के पास शुल्क जमा कराने का मंगलवार को अंतिम दिन आज का दोस्तों। पंजीयक नीरू भारद्वाज का कहना है कि आवेदन की अंतिम तिथि में अब बढ़ोतरी नहीं होगी। बार बार तिथि बढ़ाने से परीक्षा में विलंब होगा दोस्तों, इसलिए आज की लास्ट डेट है। इसके इसके बाद में आवेदन की जो तिथि है वो बढ़ेगी नहीं। तो दोस्तों जल्दी से आप पढ़ी पढ़ाई करना स्टार्ट कर दीजिए और एक एक टॉपिक को आप रिवीजन करना स्टार्ट करो। तो दोस्तों मिलते हैं नई क्लास में।